नमस्कार दोस्तों, मैं ajay singh आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे प्रतिशत, जिसे दोस्तों इंग्लिश में परसेंटेज बोला जाता है। दोस्तों परसेंटेज मैं यहाँ पे आपको एकदम basic से बताऊंगा। basic से कहने का मतलब है दोस्तों जीरो लेवल से पढ़ाऊंगा। दोस्तों अगर आप maths में कमजोर छात्र हैं तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर मैं math आपको एकदम basic से पढ़ा रहा हूँ, एकदम जीरो लेवल से और चैप्टर वाइज दोस्तों पढ़ा रहा हूँ। दोस्तों कुछ दिनों में जब आपकी सारी चैप्टर समाप्त हो जाएंगी तो दोस्तों आप भी math के प्रश्नों को सेकेंडों में सॉल्व करने लगेंगे, वो भी बिना पेन उठाए। तो दोस्तों आपको बता दूं ये परसेंटेज का पहला पार्ट है। तो आइए दोस्तों देखते हैं परसेंटेज का पहला पार्ट। देखिए दोस्तों ये परसेंटेज का पहला पार्ट है। पहला पार्ट देखने से पहले दोस्तों आपको बता दूं, दोस्तों अगर आप Basic Maths नहीं पढ़े हैं तो दोस्तों मैं Basic Maths पांच पार्ट में लगभग कंप्लीट कर चुका हूं और उन पांच पार्टों की लिंक दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं। वहां से दोस्तों आप Basic Maths पहले पढ़ लीजिएगा, उसके बाद दोस्तों परसेंटेज से कंटिन्यू कीजिएगा। ठीक है, basic चीज़ें मैं दोस्तों मैं आपको क्या चीज़ बताऊँ basic वीडियो में, जोड़ घटाना गुणा भाग, भिन्न का जोड़ घटाना गुणा भाग, पक्षांतर करना, दशमलव भिन्न क्या होता है, क्रॉस मल्टीप्लाई कैसे किया जाता है, basic चीजें वहां पे लगभग पांच पार्ट में कंप्लीट कर चुका हूं। और उसके बाद दोस्तों यहां पे परसेंटेज भी आपको बताऊंगा, basic से ही बताऊंगा, जहां पे भी दोस्तों आपको समझाने वाली चीजें होंगी मैं समझाते हुए चलूंगा। तो यहां पे भी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आप एकदम अच्छे से पढ़ते हुए चलिए, धीरे धीरे समझते हुए सारी चीजें चलिए, आपको सारी चीजें क्लियर होगी हंड्रेड परसेंट। ठीक है, तो यहां पे देखिएगा परसेंटेज यानी कि प्रतिशतता। प्रतिशत का अर्थ क्या होता है दोस्तों, प्रतिशत किसे कहा जाता है? देखिए प्रतिशत किसे कहा जाता है समझिएगा। प्रतिशत का अर्थ प्रति सैकड़ा होता है, समझते हुए चलिए। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि प्रतिशत वह भिन्न है जिसका हर सौ होता है। प्रतिशत वह भिन्न है जिसका हर सौ होता है। प्रतिशत को दोस्तों ये इस सिंबल से भी प्रदर्शित किया जाता है, यानी कि ये जो सिंबल दिख रहा है ना आपको, इसे प्रतिशत बोला जाता है। जैसे यहां पे दोस्तों एग्जाम्पल थोड़ा सा समझिएगा, ये दस परसेंट लिखा है, क्या लिखा है यहां पे, हम हिंदी में प्रतिशत नहीं लिखेंगे, ये जो सिंबल है लगा है ना इसे प्रतिशत बोला जाएगा। ठीक है, math में आप परसेंटेज को सिंबल से ही प्रदर्शित करेंगे। ठीक है, तो ये लिखा है दस प्रतिशत। दस प्रतिशत का मतलब दोस्तों क्या होता है समझिएगा। दस प्रतिशत का मतलब होता है दस बटा सौ। यहां पे कह रहा है ना दोस्तों, प्रतिशत वह भिन्न है जिसका हर सौ होता है। अगर जो दोस्तों मैं आपसे कह दूं एक्स परसेंट, एक्स परसेंट का मतलब क्या हुआ दोस्तों, एक्स बटा सौ। जिस संख्या के साथ या जिसके साथ दोस्तों ये प्रतिशत लग जाएगा ना, तो उसका बटा क्या हो जाएगा दोस्तों, सौ हो जाएगा। ये चीजें समझते हुए चलिएगा, यही basic चीज होती है। तो प्रतिशत क्या होता है दोस्तों, प्रतिशत वह भिन्न होता है जिसका हर सदैव सौ होता है। दस परसेंट का मतलब क्या हो जाएगा दोस्तों, दस बटा सौ। बीस परसेंट का मतलब क्या हो जाएगा दोस्तों, बीस बटा सौ। बीस के साथ ये परसेंटेज लगा है ना, तो इसका हर क्या हो जाएगा दोस्तों, सौ हो जाएगा, यानी बीस बटा सौ हो जाएगा। पच्चीस परसेंट का मतलब दोस्तों क्या होगा, पच्चीस के साथ ये वाला प्रतिशत का सिंबल लगा है तो इसका मतलब हो जाएगा पच्चीस बटा सौ।
आगे का आगे आपको कहूं दोस्तों 80 परसेंट, अस्सी परसेंट का मतलब क्या हो जाएगा, 80 के साथ प्रतिशत लगा है तो यानी कि 80 का हर क्या हो जाएगा, 100 हो जाएगा, जिसे 80 बटा सौ बोला जाएगा। आगे आपको देखिएगा दोस्तों, आगे कहूं 120 परसेंट, एक सौ बीस परसेंट का मतलब क्या होगा, एक सौ बीस बटा सौ। एक सौ बीस के साथ क्या लगा है, ये प्रतिशत का सिंबल लगा है ना, इसका मतलब हो गया 120 का जो है ना दोस्तों, 120 का हर क्या हो जाएगा, 100 होगा। प्रतिशत वह भिन्न होता है जिसका हर सदैव 100 होता है, ठीक है। आगे बोलूं दोस्तों 300 परसेंट, तीन सौ परसेंट, तीन सौ परसेंट में भी क्या होगा दोस्तों, 300 बटा सौ होगा। प्रतिशत जिस अंक के साथ लगेगा उसका हर दोस्तों क्या हो जाएगा, 100 हो जाएगा। ये चीज आप समझ गए। अब आगे देखिएगा दोस्तों, आगे आपको समझा रहा हूं दोस्तों, क्वेश्चन है ये, क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्न प्रतिशत को साधारण भिन्न में बदले। प्रतिशत को साधारण भिन्न में कैसे बदला जाता है, देखिएगा प्रतिशत लिखा है ना दस परसेंट, दस परसेंट को हम कैसे लिखेंगे दोस्तों, दस बटा सौ। हमें साधारण भिन्न में बदलना है। ऊपर दोस्तों एक जीरो दिख रहा है, नीचे जीरो, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, तो इसे साधारण भिन्न में बदल देंगे तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, एक बटा दस हो जाएगा, ठीक है। बस इसको छोटा कर लेंगे, वही क्या हो जाएगा, साधारण भिन्न में बदल देंगे, ठीक है। इसी को कहते हैं साधारण भिन्न। बीस परसेंट को दोस्तों साधारण भिन्न में बदलने के लिए कहें तो कैसे बदलेंगे, इसको लिख लेंगे बीस परसेंट लिखा है तो बीस परसेंट का मतलब क्या हुआ, बीस बटा सौ हो गया। अब इसको दोस्तों आप कटा के छोटा कर लेंगे, देखिएगा छोटा कैसे किया जाता है, यहाँ पे देखिए ये चीजें कह रहे हैं ना, तो ये जीरो से आपका ये जीरो कैंसिल हो जाएगा और दो से दो एकम दो, दो पच्चे दस, यानी कि एक बटा पांच हो जाएगा। आप चाहे तो एक ही बार कैंसिल कर सकते हैं, बीस एकम एक और बीस पच्चे सौ, यानी कि एक बटा पांच। बीस परसेंट को साधारण भिन्न में बदलेंगे तो क्या आएगा दोस्तों, एक बटा पांच आ जाएगा। चालीस परसेंट को साधारण भिन्न में बदलेंगे कैसे, तो इसको लिखेंगे चालीस बटा सौ। क्या लिखेंगे, चालीस प्रतिशत का मतलब क्या होता है, प्रतिशत चालीस के साथ लगा है तो इसका हर क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा ना, यानी चालीस बटा सौ। और चालीस बटा सौ को क्या कर लेंगे, छोटा सा कर लेंगे। छोटा करने के लिए क्या करेंगे, बीस से भाग दे देंगे, बीस दूना का चालीस और बीस पच्चीस सौ, बीस यानी कि इसका क्या हो गया दोस्तों, दो बटा पांच। चालीस परसेंट को साधारण भिन्न में बदलेंगे तो क्या आएगा, दो बटा पाँच। अब दोस्तों यहाँ पे थोड़ी चीजें आपको समझ में आ रही होंगी कि ये बीस को, चालीस को हम बीस से क्यों कटाए, सौ को बीस से। दोस्तों एक ऐसी संख्या से काटते हैं जिससे दोनों में ऊपर नीचे भाग चली जाए, उसी संख्या से काटेंगे, ठीक है। आप चाहे तो दोस्तों ऐसे भी कर सकते थे, इसको जीरो से जीरो कटा लेते, इसको दो से कटा लेते, दो दूना के चार और ये हो जाता दो पच्चे दस, ये तब भी क्या आता दोस्तों, दो बटा पाँच ही आता, ठीक है। कोई ऐसी संख्या लेंगे दोस्तों जिससे दोनों में भाग चली जाए, और हम इसलिए दोस्तों बड़ी संख्या क्यों लिए कि जल्दी से कट जाएगा, बीस दूना का चालीस हो जाएगा और बीस पच्चीस सौ हो जाएगा। इसका आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, दो बटा पाँच। अगर जो हम चालीस परसेंट को साधारण भिन्न में बदलेंगे तो आंसर क्या होगा, दो बटा पाँच होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, साठ परसेंट को साधारण भिन्न में बदलना है, तो साठ परसेंट को साधारण भिन्न में बदलने के लिए क्या करेंगे, साठ बटा सौ लिख लेंगे ना, साठ प्रतिशत लिखा है तो इसको हम साधारण भिन्न में कैसे लिखेंगे, साठ बटा सौ।
उसके बाद क्या करेंगे दोस्तों, आप इसे भी 20 से कटा लीजिए, 20 तिहाई साठ हो जाएगा और ये हो जाएगा 20 पच्चीस सौ, यानी आंसर इसका क्या हो जाएगा तीन बटा पाँच। अगर जो हम कहें दोस्तों साठ परसेंट को साधारण भिन्न में बदलिए तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तीन बटा पाँच हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप ये चीजें समझ रहे होंगे, सीख रहे होंगे कि प्रतिशत को साधारण भिन्न में कैसे बदला जाता है। आगे देखिएगा दोस्तों, अब यहां देखिए, यहां कह रहा है दोस्तों दूसरा क्वेश्चन, निम्न भिन्नों को प्रतिशत में बदले। अब भिन्न को दोस्तों प्रतिशत में कैसे बदला जाता है, मैं आपको बता दूं दोस्तों, भिन्न को प्रतिशत में बदलने के लिए जो शॉर्टकट है, आसान तरीका है, उसे कहते हैं दोस्तों, उसमें क्या करते हैं, डायरेक्ट सौ से गुणा कर लेंगे। यानी कि एक बटा दस है ना, एग्जाम्पल के रूप में समझिएगा, एक बटा ये दस है ना, ये भिन्न है, इसको हमें क्या बदल करना है, प्रतिशत में बदलना है, ठीक है। तो इसमें हम क्या करेंगे, एक बटा दस में सौ से डायरेक्ट गुणा कर देंगे, उसके बाद ये प्रतिशत में बदल जाएगा, ठीक है। जब एक बटा दस में सौ से गुणा किए तो ये जीरो से ये जीरो आपका कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या दस, तो यही हो जाएगा दस परसेंट। एक बटा दस को दोस्तों एक बटा दस क्या है, भिन्न है, इसको हम प्रतिशत में कैसे बदले, डायरेक्ट सौ से गुणा कर देंगे, जो आएगा वो हो जाएगा उतना प्रतिशत, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो गया, दस परसेंट। आगे देखिएगा, एक बटा पांच है, एक बटा पाँच क्या है, भिन्न है, भिन्न है ना, तो भिन्न ये है, तो इसको हम प्रतिशत में बदलने के लिए क्या करेंगे, इसमें भी सौ से गुणा कर लेंगे, यानी कि एक बटा पाँच गुणे सौ। अब क्या करेंगे, इसको कटा के छोटा कर लेंगे, यानी पाँच से सौ कितने बार में कटेगा, बीस बार में कट जाएगा, तो ये हो जाएगा इसका आंसर बीस परसेंट। अगर जो एक बटा पाँच ये भिन्न है, इसको हम प्रतिशत में बदलेंगे तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बीस परसेंट हो जाएगा। आगे देखिए एक और एग्जाम्पल देख लीजिए, एक बटा चार को आपको क्या करना है, प्रतिशत में बदलना है, तो इसे भी कैसे बदलेंगे, एक बटा चार गुणे सौ। अब चार से क्या करेंगे दोस्तों, चार से हम सौ कटाएंगे, कितने बार में कट जाएगा, पच्चीस बार में, पच्चीस चौको सौ होता है ना, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, पच्चीस परसेंट। एक बटा चार क्या है दोस्तों, भिन्न है, इसको हम प्रतिशत में बदले तो कितना परसेंट के बराबर हो जाएगा, पच्चीस प्रतिशत के बराबर, ठीक है। नेक्स्ट को एग्जाम्पल देखिएगा, है दो बटा पांच, दो बटा पांच को आप प्रतिशत में बदलेंगे, कैसे बदलेंगे, दो बटा पांच में क्या करेंगे, सौ से गुणा कर लेंगे, ठीक है, दो बटा पांच में सौ से गुणा कर लेंगे। उसके बाद आप इसको कटा के छोटा कर लेंगे, पांच से सौ कितने बार में कटेगा, बीस पच्चीस सौ होता है, यानी कि बीस बार में, और बीस गुणे यहाँ बीस गुणे दो है, बीस दूना का चालीस परसेंट। दो बटा पांच क्या है, भिन्न है, इसको हम प्रतिशत में बदले तो क्या हो गया, चालीस परसेंट हो गया, ठीक है। अब आगे देखिए एक बटा दो, एक बटा दो का मतलब क्या होता है, आधा होता है ना, तो इसे भी हम क्या करेंगे, प्रतिशत में बदलेंगे, एक बटा दो गुणे सौ, अब दो से सौ कितने बार में कटेगा, पचास बार में कट जाएगा, तो एक बटा दो को प्रतिशत में बदले तो क्या हो जाएगा, पचास परसेंट हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप ये सारी चीजें अच्छे से सीख रहे होंगे। ये चीज basic चीज है, ये क्वेश्चन नहीं है, ये basic चीजें जब सीखे रहेंगे ना तो आगे आपको ये सब की जरूरत पड़ेगी, तो वहां पे आप कंफ्यूज नहीं होंगे, ठीक है। तो मेरा प्रयास यही है कि आप सारी basic चीजें अच्छे से सीखें, ठीक है।
नेक्स्ट देखिएगा दोस्तों, अगला एग्जाम्पल क्या है, तीन बटा पच्चीस, तीन बटा पच्चीस है, इसको भी साधा साधारण भिन्न में है, इसको क्या करेंगे, प्रतिशत में बदलने के लिए क्या करेंगे, डायरेक्ट सौ से गुणा कर देंगे। तो तीन बटा पच्चीस गुणे क्या हो जाएगा, सौ, तीन बटा पच्चीस गुणे सौ हो जाएगा। और पच्चीस से सौ कितने बार में कटेगा, चार बार में कट जाएगा, चार गुणे तीन हो गया, तो चार गुणे तीन करेंगे तो चार तीन बारह, बारह परसेंट। तीन बटा पच्चीस क्या है, साधारण भिन्न है एक, और इस भिन्न को दोस्तों हम प्रतिशत में बदले तो कितना हो गया, बारह परसेंट के बराबर हो गया। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों ये सारी चीजें आप अच्छे से सीख रहे होंगे। नेक्स्ट देखिएगा अगला क्या है दोस्तों, अगला आपका कह रहा है तीसरा क्वेश्चन है, निम्न प्रतिशत को दशमलव में बदले। दशमलव में बदलना है प्रतिशत को, कितना है, बत्तीस परसेंट। बत्तीस परसेंट को अभी पीछे बताया दोस्तों कैसे लिखा जाता है, परसेंटेज को कैसे लिखा जाता है। बत्तीस के साथ क्या लगा है दोस्तों, परसेंटेज लगा है, तो इसको हम क्या लिखेंगे, बत्तीस बटा सौ, जिसके साथ प्रतिशत लगेगा उसका हर यानी नीचे वाला क्या हो जाएगा दोस्तों, सौ हो जाएगा, यानी बत्तीस का हर क्या हो जाएगा, सौ, बत्तीस बटा सौ। अब सौ से दोस्तों बत्तीस में भाग आपको बताया था, दशमलव भिन्न को कैसे बदला जाता है, दशमलव भिन्न में कैसे बदला जाता है, साधारण भिन्न को, ये सब सारी चीजें basic में बताया था आपको। तो बत्तीस को दोस्तों सौ से भाग करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, दशमलव थ्री टू। यहाँ पे भी समझा देता हूं, देखिए दोस्तों यहाँ किससे में हमें बत्तीस में क्या करना है, सौ से भाग करना है। सौ में कितने जीरो है, दो जीरो है, तो ये दशमलव कितना हो जाएगा, दाहिने से एक अंक दो अंक यहाँ पे खिसक के यहाँ पे लग जाएगा, यानी दशमलव थ्री टू हो जाएगा। इसे दशमलव में बदलेंगे यानी बत्तीस बटा सौ को दशमलव में बदलेंगे तो सौ से भाग करेंगे तो दशमलव कहाँ आएगा, दो अंक इधर आ जाएगा, यानी इसका क्या आंसर हो जाएगा, दशमलव थ्री टू, यानी कि दशमलव तीन दो इसका आंसर हो जाएगा। बत्तीस को बत्तीस परसेंट को भिन्न में बदलेंगे तो क्या होगा, यानी दशमलव में बदलेंगे तो क्या हो जाएगा, दशमलव थ्री टू हो जाएगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिएगा, अगला दूसरा एग्जाम्पल है चालीस परसेंट। चालीस परसेंट को भी क्या करेंगे, दशमलव में बदलेंगे तो ये क्या हो जाएगा, चालीस परसेंट को तो पहले तो लिखेंगे, कैसे लिखेंगे, चालीस बटा सौ लिखेंगे। उसके बाद दोस्तों सौ से भाग करेंगे तो दो अंक बाद यहाँ पे दशमलव लग जाएगा, यानी कि दशमलव फोर जीरो इसका आंसर हो जाएगा। चालीस परसेंट को दशमलव में बदलेंगे तो क्या हो जाएगा, दशमलव फोर जीरो। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल है पचासी परसेंट। पचासी परसेंट को भी दशमलव में बदलना है तो पचासी परसेंट को लिखेंगे कैसे, पचासी बटा सौ। ये चीज समझिएगा दोस्तों, जिस अंक के साथ प्रतिशत लगेगा उसका हर क्या होगा, सौ होगा। आपसे बोलूं तीस परसेंट, ठीक है, तीस परसेंट, तीस परसेंट का मतलब क्या होगा, तीस बटा सौ हो जाएगा, ठीक है। और तीस बटा सौ को हम दशमलव में बदलने के लिए बोले तो क्या करेंगे, सौ से भाग करने के लिए क्या करेंगे, सौ से जब भाग करेंगे तो दो अंक दशमलव इधर हो जाएगा, यानी दशमलव थ्री जीरो इसका आंसर हो जाएगा। उसी प्रकार से दोस्तों ये पचासी परसेंट का क्या हुआ, पचासी बटा सौ यानी दशमलव एट फाइव, इसका आंसर क्या हो जाएगा, दशमलव आठ पांच, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों ये चीजें भी आप सीख गए होंगे कि प्रतिशत को दशमलव में कैसे बदला जाता है। आगे देखिए दोस्तों, आगे आपका चौथा क्वेश्चन क्या करे, इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे समझिएगा।
चौथा क्वेश्चन कह रहा है निम्न का मान बताएं, मान बताना है। चालीस रुपए का पंद्रह परसेंट कितना होगा? पहला क्वेश्चन पूछ रहा है चालीस रुपए का पंद्रह परसेंट कितना होगा। तो यहाँ दोस्तों प्रश्न को ध्यान से जब पढ़ेंगे तो चालीस रुपए का वो बोल रहे हैं ना पंद्रह परसेंट कितना होगा, का मतलब दोस्तों क्या होता है गुणा, यानी कि चालीस गुणे पंद्रह परसेंट का मतलब अभी बताया ना दोस्तों क्या लिखेंगे, पंद्रह बटा सौ, पंद्रह बटा सौ लिखेंगे ना। ये चीजें सीख रहे हैं कि नहीं, ये चीजें आप सीख रहे होंगे। अब क्या कर लेंगे, छोटा कर लेंगे। ये हो जाएगा दोस्तों बीस पच्चीस सौ और ये हो जाएगा बीस दूना का चालीस और पाँच से पंद्रह कितने बार में, तीन बार में, और तीन गुणे दो क्या हो जाएगा छः। चालीस रुपए का पंद्रह परसेंट क्या हो जाएगा, छः रुपये हो जाएगा। प्रतिशत निकालना आप सीख रहे होंगे कैसे निकाला जाता है, एक बार और समझिएगा, अच्छा क्वेश्चन है और प्रतिशत ऐसे ही निकाला जाता है। क्या बोल रहा है, चालीस रुपए का पंद्रह प्रतिशत कितना होगा, का मतलब क्या होता है गुणा, कितने का बोल रहा है चालीस का, तो चालीस गुणे पंद्रह परसेंट बोल रहा है ना, पंद्रह परसेंट, तो चालीस गुणे पंद्रह परसेंट को कैसे लिखेंगे, पंद्रह बटा सौ लिख देंगे। अब इसको कटा लेंगे बीस से, बीस दूना का चालीस और ये हो जाएगा बीस पच्चीस सौ और पाँच से ये पंद्रह, तीन बार में तीन गुणे क्या हो गया दो, तीन दूना के छह रुपए, छह रुपए हो जाएगा चालीस रुपए का पंद्रह परसेंट। ठीक है, चालीस रुपए का पंद्रह परसेंट क्या हो जाएगा, छह रुपए हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप प्रतिशत निकालना सीख रहे होंगे कि कैसे निकाला जाता है। नेक्स्ट देखिएगा अगला क्या है, अगला दूसरा एग्जाम्पल देखिएगा, कह रहा है पांच सौ का चालीस प्रतिशत कितना होगा। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, का मतलब क्या होता है, गुणा होता है। पाँच सौ का बोल रहा है तो पाँच सौ का मतलब गुणे चालीस परसेंट को कैसे लिखा जाएगा, अभी आपको बताया है दोस्तों चालीस परसेंट को लिखा जाएगा चालीस बटा सौ। ठीक है, ये दो जीरो नीचे दिख रहा है, दो जीरो यहाँ पे दिख रहा है, कैंसिल हो गया, और चालीस गुणे पाँच यानी पाँच गुणे चालीस, पाँचों को बीस यानी दो सौ, क्या हो जाएगा चालीस गुणे पाँच करेंगे दो सौ, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दो सौ। पाँच सौ का चालीस परसेंट कितना होगा, दो सौ होगा। कैसे निकाले, पाँच सौ गुणे चालीस बटा सौ कर दिए, ये दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गया और चालीस गुणे पाँच किए तो दो सौ आ गया। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इसे भी अच्छे से सीख गए होंगे कि कैसे निकाला जाता है। नेक्स्ट देखिएगा, अगला है इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्या है, सौ का तीस प्रतिशत कितना होगा। दोस्तों हंड्रेड का जितना परसेंट बोले, सौ का बीस परसेंट बीस ही होगा, सौ का पचास परसेंट पचास ही होगा, सौ का सत्तर परसेंट सत्तर ही होगा। कैसे होगा दोस्तों, क्योंकि सौ गुणे तीस बटा सौ बोल रहे हैं ना, सौ का तीस परसेंट कितना होगा, सौ गुणे तीस बटा सौ, ये सौ से ये सौ क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, बचा क्या तीस। अगर जो हंड्रेड का दोस्तों कितना ही परसेंट बोलेगा तो उतना ही होगा। हंड्रेड का दोस्तों मैं बोलूँ पाँच परसेंट, तो सौ का पाँच परसेंट बोलूँ तो क्या होगा, सौ गुणे पाँच बटा सौ, यानी सौ से सौ कैंसिल हो जाएगा, पाँच ही होगा। सौ का बीस परसेंट कितना होगा, सौ ही, सौ का बीस परसेंट कितना होगा, बीस ही होगा। सौ का कितना ही परसेंट बोलेगा दोस्तों उतना ही होगा, तो इसको निकालने की जरूरत नहीं है। आगे मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इसको सॉल्व किया जाता है। हंड्रेड वाला इसलिए आपको बताया कि हंड्रेड पे ही हम ज्यादातर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, परसेंटेज के आगे क्वेश्चन देखेंगे। तो दोस्तों ये Basic Maths का जो पहला आपका पार्ट रहा, ये चीज परसेंटेज का जो basic रहा, तो यहाँ पे ये चीजें समाप्त हो गई, ठीक है। अब नेक्स्ट पार्ट में दोस्तों आपको परसेंटेज के थोड़े से basic क्वेश्चन बताऊंगा जो छोटे छोटे एग्जाम में पूछे जाते हैं। उसके बाद दोस्तों हाई लेवल धीरे धीरे आपको दोस्तों basic से समझ लीजिए ना, जीरो से आपको हीरो तक ले जाना है हमें, यानी कि basic से कहां तक हाई लेवल के क्वेश्चन कराऊंगा जो SSC BANK RAILWAY के सीजीएल एग्जाम में जो पूछी जाती हैं, हाई लेवल में BANK पीओ में पूछी जाती है, SSC cgl में, उन प्रश्नों को भी दोस्तों आपको बताऊंगा कि उन प्रश्नों को आप कैसे सेकंडों में सॉल्व करेंगे। तो ये चीज है आपकी दोस्तों यहाँ पे basic कंप्लीट हो गई और मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप परसेंटेज निकालना सीख गए होंगे। तो परसेंटेज निकालना सीख गए होंगे। अगर जो दोस्तों आपसे कहूं आठ सौ का चालीस परसेंट तो कैसे निकालेंगे, आठ सौ गुणे चालीस बटा सौ क्या होगा, यही ना होगा, आठ सौ गुणे चालीस बटा सौ। तो इससे क्या करेंगे, जीरो से ये दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, आठ चौको बत्तीस यानी कि जीरो, तीन सौ बीस हो जाएगा। प्रतिशत ऐसे निकाला जाता है, ठीक है। तो आइए चीजें दोस्तों आप सीख गए होंगे और नेक्स्ट पार्ट में इससे थोड़ा सा ऊपर लेवल ले जाऊंगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप ये सारी चीजें सीख गए होंगे। अगले पार्ट में दोस्तों हम सीखेंगे कि प्रतिशत के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाता है। तो दोस्तों आपको बता दूं, अगर जो दोस्तों ये सारे प्रश्न आपको अच्छे लग रहे हैं तो दोस्तों आप हमसे जरूर जुड़े रहिएगा, इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और उन दोस्तों के पास भी अपने शेयर कर दीजिएगा जो math बिल्कुल नहीं सीखे हैं, बिल्कुल भी सॉल्व करना नहीं जानते हैं और math थोड़ा बहुत जानते हैं, उनके पास भी शेयर कीजिए ताकि वो भी लोग math अच्छे से सीखें। और दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा ताकि इस पे जितने भी दोस्तों मैं इंपॉर्टेंट वीडियो दूं उसकी आप तक नोटिफिकेशन मिले, ठीक है। आपको नोटिफिकेशन कब मिलेगी, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।